हेलो,ज़,ज़.आज से हम स्टार्ट कर रहा हैं चेप्टर 14 स्टेटिस्टिक्स के और कॉष्ट noise यह समय से पहले वी जो क्लास ते क्लास ती है वास है उसमें आपको सारे बेसिक्स और यह था जिसने भी वह वीडियो नहीं देखिए है इससे पहले वाली वीडियो थी वह उसमें सारे मैंने आपको basics पतायाते हैं कि हमारा class marks mean, median, mode, group data, ungroup data यह सब क्या होता है ठीक है तो वह वाली class जरूर देख लेना video ठीक है वह video बहुत जरूर है एक्सरीज के questions करने के लिए वह मैंने बेसिक्स बिल्कुल डीपली बेसिक्स बदाया थे मैंने आपको उसमें ठीक है तो हम देखते हैं चैप्टर फूटीन के कोशन सबसे पहले गाइस हमारे को ना एक्जमपल वान करना भोजिर हो रही है एक्जमपल वान करने से हमारे बहुत सारे वह सारी प्रॉब्लम्स दूर होएंगी ठीक है मैंने जो आपको बेसिक्स में पताया थे ना उसमें सबसे पहले देखते हैं में एक्जमपल वान में का कह रहा है कि रहा है 10 मांक्स उप्टेंड बाइ 30 स्टूटेंट्स ऑफ क्लास 10 ऑफ शर्टें स्कूल ऑफ इन मैथेमेटि हुआ हुआ है फिर आप मांक्स देख लो मांक्स अप्टेंड लिखे है वो 10 20 36 40 50 92 85 88 । ऐसी कुछ है ठीक है धजिक है अन्रड से निचे हैं तो है हम हंटर्ड में से मांक्स आ हैं तो रहले लिखते हैं फिल मैं आपको सारा समझात हूं कैसे करना है डिबल में हमें दिया ह हमें number of students Number of students जो विए मैंने आपको पहले इस से पहले वहली class में पिताया था कि नफर हमेशा क्या होता है जब हमें number of त्योल Пон cordain't your number of plants जुछ नबर हमें Number दिया होता है वह होती हमारीी फ्रेक्वेंसी ठीक है इसको हम फ्रेक्वेंसी भी कह सकते हैं यह हमारी फ्रिक्वेंसी होती है तहां कि marks obtained और हमें number of students दिये हैं सबसे बहले हम data लिखे न टेबल बनाते हैं सबसे बहले हमें दिया वह 10 20 36 40 50 50 56 60 70 72 80 88 दो 92 92 और 95 ठीक है देन हमें number of students frequency कितनी दिवे है 1134 3244 11231 यह हमें frequency दिवे है मतलब number of students दिवे है ठीक है अब हमें basically question में कह रहे है find the mean of the marks obtained by students हमें इन सब का mean निकालना है अब mean कैसे निकालने देखो mean निकालने के न तीन methods होते हैं मैंने आपको पहले बिदा था एक होता है direct method एक होता है एक होता है च्शींद मीन एक होता है step deviation step deviation च्शींद मीन ड्रक मेतोड के बाद मेन आगे ऐँ एक है मेन फिर है step deviation यह तीन methods होते हैं हमारी तो सब से पहले मैं आपको त्विर्ट मेंतोड बता हुआ फिर अगले कोशन में मैं अस्यूंवीन मेंतोड कर दूँँगा फिर step deviation method कर दूँगा तो आपके ना तीनों methods clear हो जाएंगे ठीक है ना जो सबसे पहले देखते हैं अब कोई भी कोशन किसी भी method से करते सकते हो कोई दिक्कत नहीं है कोई भी कोशन किसी भी method से कर लोगा जो easy लगे पर कई पार हमें question में लिखा होता है कि यह वाला question जो आया हमें assume method से ही करना है यह वाला question हमें step deviation method से ही करना है तो उसी method से करना होता है जिसमें कोशन में लिखा होता है, जब कोशन में कुछ नहीं लिखा हुआ, तो हम किसी भी method से करें, हमारी मर्जी है, ठीक है? तो सबसे बहले देखते हैं, direct method चोटा सो होता है, कोई दिक्कत नहीं है, direct method का formula है हमारा, sigma, fi, xi, अब उन में, sigma, fi अब ये, fi, xi होते हैं, x, देखो सबसे बहले मैं पताता हूँ, f, f क्या होता है हमारा frequency में नहीं को पता है, तो number क्या हो गया हमारा fi, fi, ये हमारा fi हो गया, ओके, और जो xi है, xi हमारा जो ये ungroup data होते हैं, ungroup data हमेशे आद रखना, ungroup data 10, 20, 36, ये मतब एक ही data दिया हो, class interval में ना दिया हो, ऐसे ना दिया हो, 20 to 30, 30 to 40, अगर ऐसे बुछ लेखा होगा, तो नहीं होगा, xi हमारा ये होता है, ungroup data, अगर जिसको ये ungroup data, group data समझ नहीं आ र तो marks of 10 कि ये है, हमारा x i, ठीक है, तो हमारे mean क्या निकलेगा, सबसे पहले हमें, fi x i निकालना है, ये हमारे mean का formula है, mean को हम x bar से denote कर देते हैं, mean का हमारा formula है, mean is equals to ये, direct method में, तो सबसे बहले हमें क्या चाहिए, sigma fi into me x i, ये fi हमारे ये होगा, और ये जो बीच में है ना, इसमें कुछ नहीं है, इसमें यहाँ पर multiply है, ठीक है ना, ये हमारे बीच में अपने अप understood होता है, हमारे में understood होता है, कि बीच में multiply, fi के बाद into me x i है, तो हम यहाँ पर क्या निकाह लेंगे FI और XI FI into में XI अब यह FI हमार यह है XI इन दोनों को multiply कर दो है आप है 10 into 1 10 20 into 1 20 36 into 3 108 होता है 40 into 4 4 4 16 160 होता है ठीक है ऐसे इनको multiply करना है सबको 50 into 3 56 into 2 ठीक है तो मैं यह बुख में से देखके लिए तो आप सब multiply कर देना 56 into में 2 होता है 1 1 2 ठीक है यह हमारे मैंने सबको इनको multiply कर दिया FI into में XI FI into में XI FI into M. XI ठीक है यह वाले टांग हमारी FI F मतलब frequency और यह जो हमारे ungroup data होता है वह मारे XI होता है ठीक है तो हमारा FI XI आ गया और हमारा FI XI तो आ गया है वह मारा FI हमें यह रसाड़ा पर हमें कि इस सब को एप प्लस करोगे तो आजहेगा हमारा 1779 ठीक्ड जब है उसको प्लस करेंगे अब Defコ Geral को चीरिए मराई यह सारा ये भी लिध सार तो इन पाइ ने थे हो सम धू आधो नरे सम लिध्व लुगा कि सीफ़ एव अक्षरब हो स्वाइच सब्सक्राइब सक्रोदेल ये तो आजNew मारत आजいたिशक एक सा हुमार нрав अगा थे, आठीक है यह चीज मरी सीघ्मा फिस्ट इसनगे अब हमारा मीन निकल जाएगा क्या ज़िए पीज़ चुफ सेिवन गडिवार थर्टी थीज खरी गतना है तो में कितना हो गया हमार आई है इसको मैं काट देता हूं यह सारा कट जाएगा 310 यह कर देखा 3 5 15 3 9 27 और यह कहा है 9 33 9 कितना आज जाएगा यह 593 divided by 10 is equal to any 10 तो यहां पर डेसिमल लग जाएगा 59.3 यह हमारा आंसर यह हमारा में निकल गया हमें में निकालना था तो हमारा में निकल गया ठीक है तो यह हमारा था direct method मैंने आपको direct method पता दिया क्या होता है ठीक है अब गार्ज देखते है exercise 14.1 का question first इस question first करने से आपकी न जो basics जो आपको हलकी प्रॉलम रहरी होगी न basics की वह बिलकुल clear हो जाएगी आपकी basics की जैसे आपको अभी तक यह नहीं बदल लागी class मां कभ यूज करते हैं ठीक है वह आपकी clear हो जागी तो तो मैं exercise 14.1 का question first देखते हैं question first क्या रहा है कि हमें क्या रहा है a survey was conducted by a group of students क्या रहा है किसी ना group of students ने कोई survey किया उसके बाद क्या रहा है as a part of their environment awareness program ठीक है in which they collected the following data regarding the number of plants in 20 houses क्या रहा है उन्होंने ना कुछ data record किया 20 houses का ठीक है कहने find the mean number of plants अब कहने कि mean number of plants निकाल के दिखो basically हमें mean निकालने mean का भाई formula यूज करेंगे direct method अभी ठीक है direct method का क्या formula होता है x bar x bar होता है मारा mean is equal to sigma fi x i upon me sigma fi ठीक है यह वाला formula यूज करेंगा direct method वाला अब सबसे पहले guys दिखते हैं कि हमें data क्या दिया हुए डाटा दिया हमें number of plants and number of houses number of houses अब इसमें तो guys हमें basically दोनों ही number दिया हुए अब इतर हमें यह कैसे पता लगा है कि इसमें से हमारी frequency कुन सी है यह हमें पता लगा डाटा देखने से देखो हमें data दिया हुए जीरो से टू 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 फोर यह सारा में data लिखता हूं फिर आपको बताता हूं 4 to 6, 6 to 8, 8 to 10, 10 to 12, 12 to 14, number of houses 1 to 15, 1 to 15, 6 to 3, 6 to 3 अब देखो इदर हमें data देखने से पता लगा रहा है कि frequency कुन सी कभी हमारी intervals कभी frequency नहीं हो सकती ठीक है कभी जैसे हमारी intervals दिया हुए कभी frequency नहीं हो सकती, frequency हमें से हमें single numbers में होती है है तो मतलं हमें x i केसे निकाले या इंतर हमें Alice i I mean everything X i जो होता है हमारा unf group data होता है मैंने को प्ताया था लेटर अपर computer single single consumer long दियो में उन् अंग Terroup data जो होता हो अन एक इस होता है पर लिए इदर हमें क्या दिया हुआ दिया हुआ देखो यह गुरूब्ड में 0 से 2 2 से 4 हमारा इतना का गुरूप है गुरूप डाटा कभी भी हमारा एकसाई नहीं होता तो हमें एकसाई कैसे निकालने के लिए हमें क्लासमार्ट निकालना पड़ेगा सबहzahl कियो निकालते हैं अब यहां पर अपो इस निकलते हैं यहां पर akos क्यों निकलते हैं यहां %3 46 14 46 10 10 2 or Aunty 5 six 14 14 would 1 2 7 10 2018 18 divided by 2 9 10 12 12 22 2Y by two 11 तेसं इम्हां कर दों यह वह स्वरूनी है उसमें अपकर लिमिट ब्लाय को स्वाली होगी लूँ बाग esses tentar इसीं सब्सक् semis कि आई एаст एक सि अधो इगस होता है एक सब्सक्राइए तो यह यहां तक समढ़ लो है यह हमारा अपर हमारा असली में का फारूना करता है उसे फाय फ्रेसा पुर्डा यहां सेनग जाएगा सिहना इसे गल सिग्मार 1 यहां है लुजआ ऊबहुंदम क्रोल एककालय को एकट निव हैं में हमेंS भी एक्षाइक मुल्टिप्लाय करनेबाऊबस्द पुटा'' score होता है तो आपको यहां पर एकक्स है आपको यहां पर लिखना सी 강ण खतम हो गया तो आपको यहां को करता हुगा इसके तो पो बी तोह सिभाए उसके बाद 5 अंगा 1 टिए फा जासा करते है तो टिक है यह ऋन्ट उ में यह इन फिरपा नहीं लिहेंघ करना कि बेष्ट सेया है नो 1 तूम we heures time कितना हो इक 5 फिर 5 बनेक्सिन फ्रिटीफाइफ ओके फिर 6 नाइन जा 54 औके फिर 11 टू यह टू दो इन 30 33 आ हमारा 39 यह सां करने में सम मतलब इस एक सब का सम ठीक है इनका सब का सम ठीक है इनका सब कीमिकर सम ठीक है Si x I is equal to Ketna ओढ़ेगा इसको सब को Plus कर دो टीक है 1 plus X plus यह सबको Plus कर दो तो हमारा sigma fI x I भी आजएगा फिर उसको इस्वारगन इसवार्गन में डाल दो कोशनमारा कहतम हो जागा तो अब इनका सब का स्म कर दो सम कितना अजयगा इसका इन सबको हमारा Sigma Fi XI कितना हो गया 162 तो इधर देखो और Sigma Fi XI 162 आप देखो अभी तरह आजो हमारे मीन क्या था मीन का फॉर्म रहा है Sigma Fi XI अपॉन में Sigma Fi ठीक है यह है यह यह है यह मेरा Direct Method है ठीक है यह हमारे मीन इसका मतलब होता है मीन या इसको मीन लिखते हैं इसको काड़ दो कोशन खतम होगा है यह हमारा मीन आजएगा इसको काड़ दो टैंज आट इंचे से अठाव देंगे तो ने हमारा आजएगा 8.1 ठीक है डेसिमल टैनल आगे है आपर डेसिमल लगा देगे ना तो 8.1 आ जगा तो हमारा मीन कितना होगा 8.1 तो बसे इसमें में आपको Office में जिखाना एंगा आगे कम लिए में में सब्सक्राइब करेंगेWW अधीया ठीक है फिर गधरक्रिय अपर में अगर्जन ॏंग्षण करेंगे तो हमसे काडी है आगे के questions करेंगे, ठीक है, thank you.